Hello friends, welcome back to my YouTube channel Mr.R.Sharma. तो दोस्तों आज हम फिर आपके साथ जुड़े हैं और एक विशेष अपडेट को लेकर कि जो जो पीजीटी एग्ज़ाम है आपका जो करवा रहा है HPPSC, ठीक है, Himachal Pradesh public service commission है जो पीजीटी का एग्ज़ाम करवा रहा है, उसकी जो एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने की डेट थी वो थी तेरह नवंबर और 2023, ठीक। और इसकी डेट कुछ बच्चों के बार बार प्रयास करने पर क्या है, कुछ बच्चों ने प्रयास किया था कि इसकी एग्ज़ाम जो फॉर्म फिल करने की डेट है वो बढ़ाई जाए ताकि हम फिल कर सकें। किसी बच्चे का एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट है, जैसे बीएड का लास्ट सेम है उसका रिज़ल्ट नहीं आ रहा है, या किसी का कोई सर्टिफिकेट इशू इशू चला हुआ है, इसी तरह को लेकर जो बार बार बच्चों के द्वारा प्रयास किए गए तो पीएससी द्वारा एक फैसला लिया गया है कि जो इसकी फॉर्म फिल करने की डेट है वो तेरह सॉरी तीस नवंबर 2023 तक बढ़ा दी गई है। जो पीजीटी एग्ज़ाम है पीएससी द्वारा करवाया जा रहा है, इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो कब तक हो चुकी है, तीस नवंबर 2023 तक बढ़ा दी गई है। आप 30 नवंबर तक अपने जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। साथ ही जो पीएससी के द्वारा सेट का एग्ज़ाम करवाया जा रहा है, स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट, इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो फ़िलहाल अभी है सत्रह नवंबर 2023 तक, ठीक है। इसकी एग्ज़ाम डेट क्या है, सत्रह नवंबर 2023 तक। और जो पीजीटी आपका ईएमआरएस है, ईएमआरएस, ठीक है, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ये जो पॉलिसी वो चलाई गई थी, स्कूल हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत आते हैं। इसके द्वारा भी पिछले ही कुछ महीनों में PGT, TGT, non teaching staff और हॉस्टल वार्डन की जो वैकेंसी है वो निकाली गई थी। इसकी एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, तो इसकी एग्ज़ाम डेट है सोलह सत्रह और चौबीस पच्चीस, ये दिसंबर 2023 की बात हो रही है, दिसंबर 2023, सोलह सत्रह चौबीस और पच्चीस दिसंबर 2023 के अंतर्गत ये एग्ज़ाम होंगे। कौन कौन से, पीजीटी, टीजीटी, हॉस्टल वार्डन और नॉन टीचिंग स्टाफ, इन चार पेपरों के जो एग्ज़ाम डेट हैं वो सोलह सत्रह चौबीस और पच्चीस दिसंबर 2023 का है। ये किसकी बात कर रहे हैं हम, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की है, जो पिछले कुछ महीनों में इसके आवेदन है वो मांगे गए थे और इस पर कुछ स्टे भी लगाया गया था आपका उत्तराखंड के एक हाई कोर्ट द्वारा, किसी के द्वारा अपील दर्ज की गई थी, हालांकि वो हट चुका है स्टे। अब इसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो फिक्स है, तय है कि सोलह सत्रह चौबीस पच्चीस को हो जाएगी, ठीक। हम बात कर रहे हैं जिसके लिए हमने ये वीडियो बनाई है वो है जो HPPSC PGT exam कर रहा है वो है आपका तीस नवंबर 2023 तक एग्ज़ाम डेट बढ़ा दी गई है। पहले इसकी जो आपकी फॉर्म फॉर्म फिलअप करने की डेट थी वो थी तेरह नवंबर 2023 की।
अब आपकी तैयारियां कैसी है, अभी मान के चलिए इसका एग्ज़ाम कब तक होगा। इसका एग्ज़ाम अब तय है कि इसका एग्ज़ाम होगा। किसकी बात कर रहे हैं हम, HPPSC की बात कर रहे हैं। जो पीजीटी का एग्ज़ाम है वो लगभग अब तय है कि अप्रैल और मई 2024 के आसपास ही ये पेपर होने वाला है, इससे पहले नहीं होगा, क्योंकि अब दिसंबर में इतना जल्दी एग्ज़ाम नहीं होगा, एक महीना भी, क्योंकि 30 नवंबर तक तो एग्ज़ाम इसकी फॉर्म फिलअप की डेट बढ़ा दी है। अब दिसंबर में एग्ज़ाम होगा नहीं, जनवरी और फरवरी में स्नो के कारण, बर्फ़ के कारण जो है वो अपर एरिया बंद रहते हैं, छुट्टियां रहती है, इस बीच एग्ज़ाम नहीं होंगे। मार्च में हो सकते थे, लेकिन मार्च में स्कूल व्यस्त होते हैं बोर्ड की परीक्षाएं करवाने में, तो ये सेंटर नहीं दे सकते स्कूलों में, इसीलिए मार्च में भी पेपर नहीं हो सकता। जो तय है कि अप्रैल और मई 2024 में ही पीजीटी का एग्ज़ाम होगा, जो HPPSC Shimla द्वारा करवाया जा रहा है। तो आपकी तैयारियां बिल्कुल अच्छे से होनी चाहिए। और आपको पता है कि इसमें इस बार क्या है, पेपर फर्स्ट है और पेपर सेकंड है, ठीक है। पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड है। पेपर फर्स्ट में 50 प्रश्न है, 100 अंक हैं। पेपर सेकंड में 100 प्रश्न है, 100 अंक हैं, इतना ध्यान रखें। पहला पेपर आपका क्वालिफाइंग पेपर है, जिसमें नंबर चाहिए 35, अर्थात प्रश्न होने चाहिए आपके 50 में से 18 सही। और पेपर सेकंड है, ये आपका मेरिट बनाएगा, मेरिट बेस है, 100 प्रश्न है, 100 अंक है। पेपर फर्स्ट की मेरिट तब देखी जाएगी अगर पेपर सेकंड में दो या दो से अधिक बच्चे एक ही अंक पे हैं। मान के चलिए पेपर सेकंड में दो बच्चे ऐसे हैं या चार बच्चे ऐसे जिनके नंबर जो हैं वो तिरपन आ रहे पेपर सेकंड में, तो ऐसी स्थिति में अब इन चारों कैंडिडेट के पेपर फर्स्ट देखा जाएगा कि कौन टॉप पे है, कौन उसके बाद है, तो उस हिसाब से उनको सेलेक्ट किया जाएगा। पेपर फर्स्ट का रोल इतना है और बाकी मेरिट जो बनेगी वो बनेगी पेपर सेकंड की। पेपर फर्स्ट में आपके चार विषय बताए थे, हिंदी ग्रामर, अंग्रेजी व्याकरण है आपका, ठीक है, अंग्रेजी ग्रामर है, HPGK है और इंडिया जीके है। जो आपके ग्रामर वाले हैं 10 हिंदी के आएंगे, 10 इंग्लिश के आएंगे, HPGK के 15 प्रश्न आएंगे और इंडिया जीके के भी 15 प्रश्न आएंगे। कुल मिला के 50 प्रश्न होंगे, 100 अंक होंगे, ठीक। तो आपका क्वालिफाइंग है 35 अंक जरूरी है और 18 प्रश्न सही होने चाहिए। पेपर सेकंड आपका मेरिट बेस है, 100 प्रश्न है, 100 ही अंक हैं। अगर आप तैयारियां कर रहे हैं तो आपको पता है कि इसके लिए मैंने आपको पेपर फर्स्ट के लिए बता दिया, आपको लूसेंट पढ़नी है व्याकरण के लिए, चाहे वो अंग्रेजी हो या हिंदी हो। HPGK के लिए आपको हिमाचल दर्पण और इंडिया जीके के लिए भारत दर्पण बहुत है।
पेपर सेकंड के लिए मैंने आपको दो किताबें बताई थी, क्योंकि पेपर सेकंड है सब्जेक्ट बेस, जिसमें आप पेपर दे रहे हैं। जैसे हिंदी विषय की हम बात कर रहे हैं तो हिंदी विषय में आपका पेपर सेकंड का पूरा सौ प्रश्न आएंगे और इसके लिए आपको दो किताबें मैंने बताई थी। पहली बताई थी सरस्वती पांडे की और दूसरी बताई थी अशोक तिवारी की। दो किताबें बताई थी जो आपको पढ़नी ही पढ़नी है। उसके अलावा मैंने कुछ बच्चे जो है पिछली वीडियो में मैंने जानकारी दी थी कि मेरे द्वारा कुछ नोट्स तैयार किए गए हैं और वो आपका पेपर फर्स्ट का है हिंदी व्याकरण का, हाथ से लिखे गए नोट्स हैं। उसी तरह पेपर सेकंड का है जिसमें संपूर्ण पूरा लिटरेचर दिया गया है और ये दोनों जो बुक्स हैं वो आपको हाथ से लिखी हुई ही है, फोटोस्टेट की हुई है, ठीक है। इसका जो मूल्य बताया था वो बताया था पेपर फर्स्ट का था थ्री हंड्रेड, पेपर सेकंड का है चार सौ पचास, साढ़े चार सौ, ठीक है। कुल मिला के बनते हैं साढ़े सात सौ। लेकिन फिलहाल आपको दोनों जो अगर आप पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों इकट्ठे मंगवाते हैं तो ये पड़ती है आपको 600 की दोनों किताबें, 600 की आपको दोनों किताब मिलेगी, प्लस सत्तर रुपये अगर कोई बाई पोस्ट मंगवा रहा है तो सत्तर रुपये आपको बाई पोस्ट का जो है वो खर्च करना होगा, अर्थात 670 रुपये में आपको दोनों किताबें घर पर बाई पोस्ट मिल जाएगी, ठीक। आपको पढ़ना कैसे है वो मैंने आपको पहले जो जो बच्चे तो नोट्स मंगवा रहे हैं उनको तो मैं साथ साथ बता भी रहा हूँ, लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपको पढ़ना कैसे है। जैसे आप ये वाला नोट्स खरीद रहे हैं तो आपको क्या करना है, जैसे आप हिंदी व्या इसमें सॉरी आदिकाल पढ़ रहे हैं तो आदिकाल पहले इसमें पढ़ा, उसके बाद कोई किताब फॉलो कर लो, या सरस्वती पांडे या फिर अशोक तिवारी, उसमें फिर आदिकाल पढ़ लिया। अगर आप ये सोच रहे होंगे कि एक नोट्स को पढ़ के सारा हो जाएगा तो ये तो शायद मुश्किल है, क्योंकि आपको भी पता है कि एक एक चीज़ आप इसमें याद नहीं कर पाओगे। अगर सारी चीज़ रट सकते हैं तो वेल एंड गुड है। इतना मैं बोल दूं कि जो आपका पेपर सेकंड है, अगर इसमें सौ प्रश्न आने हैं हिंदी व्याकरण साहित्य के, तो सौ में से साठ प्रश्न आपको इस ही नोटबुक से मिल जाएंगे, इतना तय है। लेकिन अभी बशर्त इतना है कि आपको पूरी पढ़नी होगी। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि इसके साथ साथ एक और बुक फॉलो कीजिए, चाहे आप सरस्वती पांडे पढ़ लो, चाहे अशोक तिवारी पढ़ लो। वैसे तो इन किताबों में सरस्वती पांडे, अशोक तिवारी, शुक्ल के विचार ही मैंने लिखे हैं, लेकिन फिर भी अब डिट्टो कोई पूरी किताब मैंने नहीं उतारी है। तो आप क्या करें, जैसे आदिकाल पढ़ रहे हैं तो आदिकाल पहले नोट से पढ़ा, फिर वही आदिकाल सरस्वती पांडे, फिर भक्तिकाल पढ़ा यहाँ से, फिर भक्तिकाल को आप उसी किताब, मतलब जितने भी इसमें मैंने आपको लिखे हुए टॉपिक हैं, लगभग इसमें टॉपिक होंगे आपके, हर इसमें चार खंडों में विभाजित है ये, भाषा खंड वाला, काव्य खंड वाला, गद्य खंड वाला, काव्य शास्त्र खंड वाला। तो हर खंड को आपने क्या करना है, एक बार यहाँ से पढ़ा और वही टॉपिक एक बार आप क्या करेंगे, किसी किताब में पढ़ लेंगे ताकि आपकी तैयारियाँ अच्छी हो जाए। मतलब ये मान के चलिए अप्रैल और मई तक आप इस किताब को, इस नोट्स को और सरस्वती पांडे को लगभग दो से तीन बार ज़रूर पढ़ लें तो आपका सिलेक्शन तय है ईयर। ठीक है, यदि आप इन दोनों बुक्स को मंगवाते हैं, मैंने आपको बता दिया 670 में आपको बाय पोस्ट पूरा खर्चा सहित मिला के हैं जो आपको घर तक मिल जाएंगे। यदि आप मंगवाना चाहते हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं, मैं आपको नंबर दे रहा हूं, ठीक, सत्तर एक सौ नवासी इक्यावन नौ सौ बानवे, ठीक है। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, व्हाट्सएप नंबर है, आप ज़रूर संपर्क करें और नोट्स मंगवा सकते हैं। जो नोट्स नहीं मंगवा रहे उनको भी मैं बोल दूं, आपको सरस्वती पांडे और अशोक तिवारी बिल्कुल पढ़नी ही होगी। उसके अलावा एक आध कोई मूल ग्रंथ भी पढ़ लें, जैसे शुक्ल का है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का है या फिर रामस्वरूप चतुर्वेदी का है, ठीक है। और जो नोट्स मंगवा रहे हैं उनको मैंने आपको बता दिया कि आपको एक नोट्स पढ़ना है, एक टॉपिक नोट्स से पढ़ना है और वही टॉपिक आपने सरस्वती पांडे अशोक तिवारी से पढ़ लेना है। उसके अलावा मैंने आपको बता दिया कि पढ़ने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता भी नहीं है। पूरा मैंने निचोड़ लिखा गया है, जितना मेरा अनुभव है अभी तक का पढ़ाने का, उसके हिसाब से मैंने नोट्स तैयार किए हैं, ठीक है। यदि आपका कोई डाउट है तो आप ज़रूर पूछिएगा। जो भी कोई अगली अपडेट होगी आपको अवगत करवा दिया जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आपको अग्रिम शुभकामनाएं।